Hello hi everyone, welcome to my channel all about hair. कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में मैं लेके आई हूँ आपके लिए स्पेशल बहुत ही अच्छा वीडियो लगेगा आपको। यहाँ पर है हेयर conditioner. आज मैं शेयर करने वाली हूँ इस वीडियो में घरेलू हेयर conditioner. बताऊंगी conditioner लगाने का तरीका चाहिए आपका और किस तरीके से आप अपनी किचन में रखी हुई चीज़ों से conditioner कर सकते हैं अपने बालों को। तो कि हम हर्बल यूज़ करें, आजकल हर्बल की काफ़ी डिमांड भी है और हम चाहते भी हैं कि कुछ ऐसा हो जो हमारे किचन में हो, हम उसे यूज़ करें। तो मैं आपको बताती हूँ डिटेल में। सबसे पहले आप कर सकते हैं नींबू का यूज़ conditioner के लिए। lemon बहुत ही अच्छा conditioner है हमारे हेयर के लिए। इसमें विटामिन सी होता है, जो विटामिन सी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। ये बालों में शाइनिंग भी देता है। आप अब सोचेंगे कि lemon तो बालों को वाइट भी कर देता है क्योंकि इसमें ब्लीच भी होता है, एसिड है एक तरह का, बट नहीं, जब हम इसको conditioner के लिए यूज़ करेंगे तो हम इसको एक बाउल में पानी लेंगे, इसको पूरा निचोड़ लेंगे, हम अपने बालों में conditioner करेंगे तो साथ ही साथ हम उसे वॉश भी करेंगे तो ये रिजल्ट देगा सिर्फ हमारे हेयर पे, कोई इसका साइड इफेक्ट नहीं होगा। उसके बाद एलोवेरा, हिना पाउडर, साथ में विनेगर, चाहे वो एप्पल का हो चाहे वो गन्ने का हो, कोई भी यूज़ कर सकते हैं आप। सिरका, फिर भी आंवला यूज़ कर सकते हो, शिकाकाई यूज़ कर सकते हो, भृंगरा यूज़ यूज़ कर सकते हो, आप Rose Petal का पाउडर यूज़ कर सकते हो। तो ये कुछ चीज़ें हमारे किचन में होती है लेकिन और काफ़ी अच्छे रिजल्ट देंगे ये आपको। करने का तरीका बिल्कुल सेम होगा जो मैं आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ। लेकिन मैंने गुड वाइब्स के ये दिखाए थे, ये एक तरह के हर्बल पाउडर है। तो जैसे ये है aloe vera, aloe vera powder है, ये हंड्रेड परसेंट हमारा हेयर conditioner ही है। बनाने का तरीका मैं बता दूंगी, लेकिन आज इस वीडियो में मैं lemon का जो बहुत आसान होगा उसी तरीके से इसको भी करना है तो बताऊंगी। आप गुड वाइब्स के भी यूज कर सकते हो। उसके साथ मैंने आपके साथ शेयर किए थे नो ब्ला ब्ला, गुड वाइब्स के ले सकते हैं आप, चाहे तो Alps Goodness के ले सकते हैं जैसे मैंने आपको दिखाए थे। और ये है उसी तरह का, का ब्राह्मी पाउडर, तो ये भी एक तरह के हेयर conditioner है। सभी के सभी बहुत ही अच्छे हेयर conditioner है। हेयर पैक में यूज कर सकते हो आप, शैम्पू बना के यूज कर सकते हो, बट ये बहुत लॉन्ग टाइम चलेंगे और आपके बालों को कोई नुकसान किए बिना ही आप इसे यूज करेंगे। लेकिन वहीं पे आप चाहेंगे कि मैं अपनी किचन का करूँ तो आज मैं आपको lemon का भी दिखा देती हूँ। और आप कहीं ना कहीं सोचोगे मैम आप प्लीज़ ये भी बता देते तो ज़्यादा अच्छा था, तो मैं दोनों का दिखाती हूँ थोड़ा थोड़ा, बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा होना चाहिए हमारे हेयर के लिए conditioner, और पता चला आपको कि कौन से प्रोडक्ट कैसे काम करते हैं। अगर आप कहीं ना कहीं आंवले को यूज़ कर रहे हैं, आंवला हमारे बालों को विटामिन सी देता है, हमारे बालों को उम्र से पहले ग्रे होने से रोकता है, बालों की लेंथ को बढ़ाता है, काला घना और शाइनी करता है। तो हर चीज़ अपनी जगह वही काम करती है। आप चाहे तो दही से भी conditioner कर सकते हैं जिनके बहुत ज़्यादा फ्रीजी और कर्ली हेयर है, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो चलिए मैं बताती हूँ आपको conditioner करने का तरीका, और सभी प्रोडक्ट के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ से चेक करेंगे किस तरीके से लगाते हैं और कैसे लगाते हैं।
रेडीमेड conditioner ये है हर्बल, दो तरह के आते हैं, आप चाहे तो उनमें भी ले सकते हैं, आप चाहे तो हंड्रेड परसेंट हर्बल ले सकते हैं। ये no paraben no sulphate free हैं, बिल्कुल इनमें कोई भी केमिकल का यूज़ नहीं किया गया है। तो आप चाहें तो शिकाकाई पाउडर ले सकते हैं, आप चाहें तो आंवला या एलोवेरा, कोई भी। मैंने यहाँ पर लिया शिकाकाई और एक चम्मच लिया है और पानी मिक्स किया। ये पहले मैं आपको पैक लगा के बताऊंगी कि आप चाहे तो पैक के जरिए भी conditioner कर सकते हैं, लेकिन आप चाहेंगे कि लेंथ एरिया पर भी हो और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिले तो दोनों तरीके ही देख सकते हैं। यहाँ पर मैं रूट्स एरिया में लगाऊंगी और इसको पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दूँगी ताकि और अच्छा रिजल्ट दे। पानी में लगाएंगे तो साथ ही साथ वॉश करना पड़ता है, पर चार से पाँच बार करते ही हैं तो वो भी रिजल्ट देंगे, बट इसमें ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो शिकाकाई हमारे बालों को मुलायम और चमकदार बनाता है, उसके साथ ही साथ ही हमारी डैंड्रफ को ख़त्म करता है और हमारे सर में अगर जूँ वगैरह हो जाती है तो इसको उसको भी हटाने में काफ़ी मदद करता है। आप इसको पैक की तरह लगाएंगे पूरे लेंथ पे, पूरे उस रूट्स एरिया पर। देख रहे हो, जबकि हम जो वैसे conditioner लेते हैं मार्केट से तो उन्हें हम रूट्स एरिया पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं, हम सिर्फ लेंथ पर लगाते हैं उनको। तो ये फ़र्क होता है हर्बल conditioner में और होममेड भी बताऊंगी आपको। अब देखेंगे, मैं बिल्कुल आपको पानी के साथ हैंड टू हैंड वॉश करना बता रही हूँ कि साथ के साथ वॉश कर लें। आप एक चम्मच लिया फिर, और मैंने पानी की क्वांटिटी ज़्यादा कर लूँगी क्योंकि हम इसे तीन से चार बार यूज़ करेंगे अपने बालों पर। इस तरीके से देख रहे हो मेरे बाल अभी मैंने वॉश नहीं किया है, वही पैक का लगा हुआ है, वो ज़्यादा रिजल्ट भी देगा। अच्छे के लिए आप ऐसा कर सकते हैं। एक बाउल ले लेंगे ताकि आपका बार बार पानी वेस्ट ना जाए, क्योंकि इकट्ठा करना ज़रूरी है। आप इसी को तीन से चार बार इस्तेमाल करेंगे, आप देखेंगे बाल बहुत मोटे बहुत अच्छे हो जाएंगे एक ही बार में। रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छे मिलेंगे इसके और कोई नुकसान भी नहीं होगा, सबसे बड़ी बात है। तो देख रहे हो मैंने एक बाउल ले लिया नीचे, बार बार उसी में पानी कर रही हूँ और अच्छे से बालों को रब कर लूँगी। और सबसे अच्छी बात है कि ये रूट्स से लेंथ पर लगते हैं और इस तरीके से तीन से चार बार करेंगे और फिर साफ़ पानी से वॉश करेंगे। हमेशा ध्यान रखें conditioner शैम्पू करने के बाद ही करें। और आप चाहते हो कि मैं थोड़ा पैक की तरह भी लगा लूँ, कुछ जड़ों में प्रॉब्लम है या ग्रो, हेयर ग्रोथ नहीं हो रही है या बाल टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, तो ये और ज़्यादा असर करेंगे आपके बालों पर। तो दोनों तरीके मैंने आपको बताए हैं, दोनों ही काफ़ी अच्छे हैं, इस तरीके से कर सकते हो। अब सादे पानी से बालों को, हेयर को वॉश कर लेंगे आप अपने इस तरीके से। ये देख रहे हो मैंने वॉश कर लिए हैं, बाल काफ़ी अच्छे लग रहे हैं और आपको धीरे धीरे आप रिजल्ट देखेंगे काफ़ी।
तो आपने देखा कितनी आसान तरीके से मैंने बालों को conditioner किया है और शाइन आप देख सकते हो। आप यहीं पर चाहेंगे कि मैं आपको बता दूं कि lemon का कैसे यूज़ करना है, क्योंकि ज़्यादातर चाहेंगे घर के प्रोडक्ट लगाएं।
यहाँ पर आप अपने किचन से ले सकते हैं नींबू, विनेगर, चुकंदर, एलोवेरा या फिर दही, कोई भी चीज़ ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर नींबू लिया है, एक पूरा नींबू लिया है और एक गिलास पानी मिला लूँगी ताकि ये प्योर ना रहे। तो इस तरीके से लेंगे। और lemon बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है क्योंकि ये एंटी बैक्टीरियल होता है, एंटी फंगल होता है और एंटी डैंड्रफ होता है। सिट्रिक एसिड पाया जाता है lemon के अंदर और इसमें विटामिन सी पाया जाता है जो हमारी हेयर ग्रोथ बढ़ाने में बहुत मदद करता है और हमारे हेयर के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ये बहुत ही अच्छे तरीके से क्लींजर का काम करता है, जैसे कि हमारी स्किन में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उसको रिमूव करता है अच्छे से। तो आप lemon का यूज़ इस तरीके से कर सकते हैं। मैंने चार से पाँच बार डाला है अपने बालों पर इसे रूट्स एरिया से, और इनका फ़ायदा ये होता है कि हम इन्हें रूट्स एरिया से यूज़ कर सकते हैं, जो कि हम बाहर से conditioner लाते हैं उनका यूज़ नहीं कर पाते अपने रूट्स एरिया पर। तो आपको बाल बहुत अच्छे और मोटे लगेंगे, तो कर सकते हैं इस तरीके से इस्तेमाल।
तो आपने देखा किस तरीके से आप कर सकते हो अपने बालों की देखभाल। तो ज़्यादा अच्छा है कि आप हर्बल चीज़ों का यूज़ करें। मैं आपको अपनी किसी वीडियो में हर्बल शैम्पू बनाना बताऊंगी जो कि बहुत ही अच्छा होगा। और ऑनलाइन ब्यूटी पार्लर कोर्स सीखना चाहते हैं तो आ सकते हैं लाइव Naturence beauty world पे ट्यूसडे को, और फ्राइडे को आती हूँ मैं अपने ऑल अबाउट चैनल पर लाइव, और अच्छे अच्छे वीडियो देती हूँ आपको ताकि आप सीख पाओ। और मेकअप सीखना चाहते हैं तो भी आप बहुत अच्छे मेकअप सीख सकते हैं मेरे चैनल पर आकर। मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप अभी नए हैं मेरे चैनल पर या मुझे देख रहे हैं पहली बार, तो काफ़ी अच्छी वीडियो है फाइव या six hundred natural beauty world पर मेकअप के। और आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया तो ढेर सारे लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करिएगा और बताइए कि मैं कौन सी वीडियो बनाऊँ आपके लिए स्पेशल, कमेंट करके बताना ना भूलें। तो मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.